हाय दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं अपना नेक्स्ट चैप्टर। वही हम प्रोसीड करने वाले हैं जो हमने कल छोड़ा था, सीआरआर। इसे आज हम देखने वाले हैं क्या होता है। कल की सेशन में हमारी ये डिस्कशन हो रही थी और सीआरआर पे हमने अपना चैप्टर खत्म किया, जहाँ से आज हम शुरू करेंगे। एक बार क्विक रिकैप अगर ले लें तो लास्ट सेशन में हमने पढ़ा था कि कभी भी जब किसी भी इकोनॉमी में inflation बढ़ने लगता है तो inflation उस इकोनॉमी का क्या हो जाता है, inflation उस इकोनॉमी का हो जाता है शत्रु। ठीक है, ये उस इकोनॉमी का हो गया शत्रु। अब inflation को टैकल करने के लिए कौन आएगा? inflation को टैकल करने के लिए आरबीआई आता है। तो आरबीआई क्या करेगा? आरबीआई टैकल करने के लिए अपनी फौज खड़ी करेगा। उस फौज का नाम होता है monetary policy कमिटी। ये monetary policy कमिटी क्या करती है? ये अपने वेपन्स को निकालती है और जो इनके वेपन्स होते हैं वो होते हैं monetary policy इंस्ट्रूमेंट्स। क्या होते हैं? वो होते हैं monetary policy इंस्ट्रूमेंट्स। तो सीधी सीधी सी बात हो गई। यहाँ पे ये हमारा शत्रु है, ये है हमारी फौज और ये है हमारा हथियार। छोटा सा कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब हम इन हथियार के बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं कि ये हथियार क्या-क्या होता है। इसी में हमें देखना था सीआरआर क्या होता है। तो चलो शुरू करते हैं अपनी चैप्टर को। कल मैंने आपको बताया था सीआरआर कुछ नहीं होता है। सीआरआर का मतलब होता है कैश का वो रिजर्व पोर्शन जो सभी बैंक्स आरबीआई के पास में रखते हैं। पर बात आती है कितना पोर्शन रखना होता है, तो वो एनडीटीएल का कुछ पोर्शन होता है। नेक्स्ट बात होती है कि आखिर में इससे कंट्रोल कैसे होता है। तो चलो सारी बात करते हैं। एक सिनेरियो इमेजिन करो, एनडीटीएल अगर आपको याद होगा, जो भी बैंक्स होते हैं उन सभी बैंक के FDRD current account saving account में दिन भर में कितने पैसे जमा हुए, कितने पैसे निकाले गए, यही उसका एनडीटीएल कहलाता है। तो मान लो एक बैंक है, इस बैंक का नाम है SBI. तो मान लो एक बैंक है जो कि बहुत बड़ा, हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक है SBI. SBI का एनडीटीएल है 100 करोड़ का। SBI का एनडीटीएल है 100 करोड़ का, ठीक है। और अभी कहा गया कि फिलहाल में सीआरआर 0% है। तो सीआरआर क्या था दोस्तों? ऐसा कैश जो बैंक को रिजर्व करना था आरबीआई के पास, कितना? कुछ पोर्शन ऑफ एनडीटीएल का। पर बात यहाँ पर ये आती है कि जो पोर्शन ऑफ एनडीटीएल का इन्हें रिजर्व करना था वो पोर्शन ऑलरेडी कहा गया है कि जीरो परसेंट है, यहाँ यानी कि यहाँ पर आपका जो पोर्शन है दिस इज जीरो। सीधी सी बात है कि कोई पैसा रिजर्व ही नहीं करना है आरबीआई के पास, चलो मौज है हमारी, यानी जो सौ करोड़ है सबका सब SBI का, कुछ आपको कहीं देने वेने नहीं है, ठीक है। SBI क्या करेगा, देखेगा भैया पैसे तो बढ़िया, अब क्या करते हैं ना, इन सारे के सारे पैसे को मैं लोन पे दूंगा। क्या करूंगा दोस्तों, लोन पर दूंगा, पार्टी होगी पार्टी, क्योंकि लोन पे मिलेगा इंटरेस्ट, ठीक है। तो इन्होंने सारे पैसे को उठाकर लोन पर दे दिया, लोन पर दे रहे हैं और इन्होंने सोचा ज्यादा से ज्यादा लोन देना है, तो इंटरेस्ट लोन का कम करे या ज्यादा करे, कभी भी कस्टमर तभी डिमांड करेगा लोन की जब उसका इंटरेस्ट कम है। तो इन्होंने क्या किया, लोन का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कम कर दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर दिया, कम कर दिया। जैसे ही लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने लगा, अब क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो रहा है, लोगों की डिमांड धड़ाधड़ बढ़ती जा रही है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने की वजह से डिमांड खूब बढ़ी, डिमांड खूब बढ़ेगी तो क्या होगा, जिस भी सेक्टर का रेट बढ़ रहा है इंटरेस्ट का, सॉरी लो, डिमांड ज़्यादा हो रही है, वहां पे प्राइस अपने आप बढ़ रही है। धीरे धीरे एक सेक्टर दूसरे सेक्टर को इफेक्ट करेगा, वो तीसरे को, वो चौथे को, इस तरीके से प्राइस बढ़ती ही जा रही है बहुत सारे सेक्टर्स में। और बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ने की वजह से वही हो गया जो नहीं होना चाहिए था, क्या हो गया, inflation. तो इसकी वजह से जो inflation था ना वो भी बढ़ गया। अब अब क्या होगा, अब आरबीआई कहेगा शस्त्र उठाइए प्रभु, ठीक है, और आरबीआई अपना शस्त्र उठाएगा, क्योंकि उसने देखा भाई मैंने इन्हें कहा कि तुम मत दो मुझे एनडीटीएल का कोई भी पोर्शन, तो तुम अपनी मनमर्जी करोगे। इन्होंने एकदम इसको खुले रेट में बहुत सस्ते रेट पर दे दिया, लोगों की डिमांड बढ़ गई, प्राइस बढ़ गई, inflation आ गया। अब इस inflation को कम करना था, क्या करे आरबीआई? आरबीआई ने कहा चलो I have a good idea, I can increase the CRR. लोगों ने कहा उससे क्या होगा? इन्होंने कहा देखो अभी हमारा केस क्या है, क्या करना है, ठीक है, what needs to be done, what needs to be done. पहली बात है टैकल inflation, रिड्यूस प्राइस। सीधी सी बात है, मार्केट में जो लिक्विडिटी है उसको कम करो। कैसे करोगे? आरबीआई ने कहा I have an idea sir ji. Idea RBI का क्या चला कि to tackle this Let us increase the CRR, यानी कि अगर inflation को टैकल करना है क्यों ना सीआरआर को बढ़ा दिया जाए। ठीक है भाई, चलो inflation को टैकल करने के लिए सीआरआर को बढ़ा दिया गया। चलो ठीक है भाई, सीआरआर बढ़ा। सीआरआर बढ़ने की वजह से हुआ क्या, हुआ ये कि जो सी जीरो परसेंट था, सीआरआर को जीरो से सीधा कर दिया गया दस परसेंट। जीरो से कितना हो गया, दस परसेंट हो गया। ओके, अभी तक क्या था, जीरो था तो कोई पोर्शन जा रहा था नहीं। जैसे ही ये बढ़ करके दस परसेंट हुआ तो याद रखिएगा मैंने क्या कहा था, कुछ पोर्शन ऑफ एनडीटीएल, कुछ पोर्शन ऑफ एनडीटीएल ये सभी बैंकों को रिजर्व करना होता है। तो अभी तक ये एनडीटीएल जीरो परसेंट था तो जीरो रिजर्व था, अब ये एनडीटीएल दस परसेंट है तो अब सौ करोड़ का, तो अब टेन परसेंट ऑफ हंड्रेड करोड़ होगा। ठीक है, तो अब सौ करोड़ का दस परसेंट ये रखेंगे। सौ करोड़ का दस परसेंट कितना हो गया दोस्तों, दस करोड़। यानी कि दस करोड़ जो था ये अब चला गया रिजर्व में आरबीआई के पास। ठीक है, तो SBI लेफ्ट विथ नाइन्टी करोड़। पहले सौ करोड़ था, अब कुछ कम हो गया। SBI ने कहा दस करोड़ ही तो कम हुए, लेकिन अभी तो पार्टी शुरू हुई है तो अभी तो मैं और बढ़ाऊंगा। ठीक है भाई, बड़ी समस्या की बात है, SBI तो बिल्कुल सुन नहीं रहा है इनकी बात। SBI ने कहा दस करोड़ जाने से अपन को फर्क नहीं पड़ता, कुछ और तो मैं बढ़ाऊंगा ही बढ़ाऊंगा। ठीक है, तो अब क्या होगा, अब बेचारा बेचारा आरबीआई सोच में पड़ गया। फिर आरबीआई को याद आया मेरे पास एक और शस्त्र है। फिर हुआ शस्त्र उठाइए प्रभु, नए वाले शस्त्र का नाम था एसएलआर। क्या नाम है, एसएलआर। तो देखो एसएलआर जिसका मतलब है स्टैट्यूटरी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। ये हो गया एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। ये होता क्या है बेसिकली, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या होता है समझते हैं अगर हम इसे, तो देखो बेसिकली इसमें भी जो बैंक्स हैं इस रूल के मुताबिक सभी बैंक्स को कुछ अमाउंट अमाउंट के ऊपर मैं यहाँ एक स्टार लगा रही हूँ क्योंकि अमाउंट से रिलेटेड मैं आपको एक बात बताऊंगी। तो सभी बैंक को कुछ अमाउंट रिजर्व करना होता है। क्या करना होता है? रिजर्व करना होता है। और ये अमाउंट कहाँ रिजर्व करना होता है? अपने पास, ठीक है। तो अभी जब हमने सीआरआर पढ़ा, जो पहला शस्त्र था, उसमें बैंक्स को जो पैसे जमा करने थे आरबीआई के पास करने थे, लेकिन एसएलआर के केस में कुछ अमाउंट अपने पास करनी थी। अब मैंने यहाँ पे एक शब्द अमाउंट लिखी है, कैश नहीं लिखा है, क्योंकि ये जो शब्द अमाउंट होता है ना, क्योंकि अमाउंट आपका तीन चार फॉर्म में हो सकता है। तो बेसिकली ये अमाउंट होता क्या है, क्या क्या हो सकता है, देखो ये अमाउंट हो सकता है आप लोगों का कैश भी हो सकता है, गोल्ड भी हो सकता है और गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज भी हो सकती हैं। यानी कि जो बैंक्स हैं एसएलआर नियम के मुताबिक उन सभी को अपने एनडीटीएन का एनडीटीएल का कुछ अमाउंट अपने खुद के पास रिजर्व करके रखना होता है, ठीक है। तो हुआ क्या था, हुआ ये था कि SBI का 10 करोड़ चला गया, लेकिन SBI अभी भी बिल्कुल आराम से घूम रहा है कि 10 करोड़ गया, अपन के पास अभी पूरा पूरा 90 करोड़ और है। अब भी SBI सुधरा नहीं है। SBI आज के समय में भी, SBI आज के समय में भी क्या कर रहा है, लोन दे रहा है खूब, और ये भी rate of interest slight higher, slight high than previous one, थोड़ा सा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाया, बाकी अभी भी बढ़िया चल रहा है। तो बहुत जरा सा फर्क पड़ा है, लोग अब भी डिमांड कर रहे हैं, यानी कि डिमांड अब भी चल रही है, डिमांड अब भी मार्केट में खूब चल रही है, अभी भी लोग डिमांड कर रहे हैं। डिमांड करने की वजह से फिर से प्राइस बढ़ने लगी और फिर से inflation आ गया। SBI ने कहा तुम नहीं सुधरोगे, तो SBI ने क्या, सॉरी आरबीआई ने कहा तुम नहीं सुधरोगे, SBI ने कहा हाँ हम नहीं सुधरेंगे, तो आरबीआई ने कहा ये लो मेरा दूसरा शस्त्र। दूसरे शस्त्र में क्या हो गया, इन्होंने कहा एसएलआर के मुताबिक SBI तुम्हें 18% अपने एनडीटीएल का, 18 नहीं 20 कर लेते हैं यार, थोड़ा समझ आएगा ज़्यादा, ठीक है। तो इन्होंने कहा 20% तुम्हारी एनडीटीएल का तुम मुझे या अपने पास रखोगे, ठीक है। तो एसएलआर को क्या कर दिया गया, 20% कर दिया गया। और अब इसके मुताबिक 20% ऑफ एनडीटीएल है, तो जो SBI है वो 20% एनडीटीएल का अपने पास रखेगा। SBI ने सोचा अपने पास रखना है ना तो कुछ दिखा देंगे। आरबीआई ने कहा नहीं, ऐसा नहीं कर सकते हो, तुम कुछ भी नहीं दिखा सकते हो क्योंकि मैं उस पर पूरा पूरा ध्यान दूंगा और तुम वही दिखाओगे जो मैं कहूँगा, तो तुम्हें अपने वॉल्ट में उसे पूरा सिक्योर करके रखना होगा। ये बड़ी समस्या की बात थी क्योंकि SBI सोचेगा कि मुझे खुद के लिए रखना है तो I can do anything, but ऐसा हो नहीं सकता है क्योंकि आरबीआई उसे चेक करता है। अगर बैंक ये सोचे कि मैं अपने पास रखूं, मैं रखूं ना रखूं, आरबीआई उसे चेक करता रहता है कि अगर इन्होंने नहीं रखा है तो इनके ऊपर पेनाल्टी बढ़ेगी, ठीक है। तो एसएलआर के मुताबिक जितने भी बैंक्स होते हैं सभी को उतना परसेंटेज एनडीटीएल मेंटेन करना होता है जो आरबीआई कहता है। तो अभी का ये सिनेरियो था पिछले वाले में कि सीआरआर को 10 कर दिया गया था, 100 करोड़ का 10% चला गया था, 90 करोड़ बचा था। अब जो भी है एसएलआर, एसएलआर है 20%, तो अब क्या होगा, 100 करोड़ एनडीटीएल है ना, 100 करोड़ का 20% चला जाएगा, कितना हो गया, ये 80 चला गया, सॉरी ये 20 चला गया, इसके पहले 10 ऑलरेडी जा चुका था, ऐड कर दो, कितना हो गया, 30 करोड़। 30 करोड़ चला गया, तो अगर आप 100 में से 30 माइनस करोगे कितना हो जाएगा, 70 करोड़। ये बड़ा फर्क है, 100 और 70 में फर्क होता है, 100 और 90 में नहीं था, पर 100 और 70 में ठीक ठाक फर्क है। और यहाँ तो फर्क पड़ता है, क्या होगा, होगा होगा कुछ नहीं, अब बेचारा SBI चुपचाप से बैठ जाएगा, SBI कहेगा ठीक है जाओ, नहीं देंगे लोन। अब SBI क्या करेगा, लोन का इंटरेस्ट बढ़ा देगा, लोगों की डिमांड कम हो जाएगी, inflation टैकल हो जाएगा। तो सबसे पहला ये तरीका हो गया सीआरआर एसएलआर को बढ़ा के इस तरीके से टैकल किया जाता है, ठीक है। अब थोड़ी और काम की बातें हम करें तो जो सीआरआर होता है, सीआरआर की मेंशनिंग की गई है यहाँ पे, मैं आपको जरा बताती हूँ, ध्यान दीजिएगा। हाँ ओके, तो ये हो जाएगा हमारा सीआरआर और ये हो जाएगा हमारा एसएलआर, ठीक है। सीआरआर की हम बात करें तो रिजर्व, जो भी ये रिजर्व होता है ये बैंक्स आरबीआई के पास रखती हैं और कैश के फॉर्म में रखती हैं। जो रिजर्व होता है ये बैंक्स आरबीआई के पास रखती हैं कैश के फॉर्म में। यहाँ पर क्या होता है, जो रिजर्व होता है ये गोल्ड, गवर्नमेंट सिक्योरिटी और कैश, इन तीनों फॉर्म में हो जाता है। और इसको रिजर्व करती हैं बैंक अपने खुद के पास, बैंक इटसेल्फ। पहला तो ये पॉइंट हो गया। नेक्स्ट देखो क्या होगा, नेक्स्ट आता है सीआरआर की मेंशनिंग सेक्शन 42 ऑफ आरबीआई एक्ट 1934 के अंदर है, आरबीआई एक्ट 1934 के अंदर है, जबकि एसएलआर की mentioning section 24 of banking regulation के अंदर है, banking regulation act 1949 इसके अंदर है। तीसरा एक बात हो जाता है कि इन जनरल तो सीआरआर को लोग कहते हैं कि आप तीन से पंद्रह परसेंट रख रहे हो, पर जो इसकी एक्सटेंडेबल रेंज होती है वो जीरो से सौ परसेंट की हो जाती है, क्योंकि कभी कभी इंक्रीमेंटल सीआरआर आ जाता है। एसएलआर की बात करें तो ये मैक्सिमम चालीस परसेंट हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो कुछ पॉइंट ऑफ डिफरेंस होते हैं सीआरआर और एसएलआर के बीच में। अगर आप लोग बाई चांस कंफ्यूज होते हो तो आप लोग देख लोगे और आपको चीज़ें समझ आ जाएंगी। बेसिक जो एम होता है सीआरआर का, आप लोग कह सकते हो इनका जो बेसिक एम होता है वो दो होता है। कौन कौन सी दो इंपॉर्टेंट रीजंस होते हैं इसे मेंटेन करने के? जो दो सबसे इंपॉर्टेंट रीजंस मुझे लगते हैं, जो दो सबसे इंपॉर्टेंट रीजंस मुझे लगते हैं इसे मेंटेन करने के, वो क्या होते हैं? पहला होता है किसी भी बैंक को बैंक रन से बचाना, यानी कि ऐसा ना हो कि कल को बैंक के पास पैसे ही नहीं बचे हैं, तो सीआरआर एसएलआर में मेंटेन है उससे बचाया जा सकता है। और दूसरा जो और एक बहुत मतलब मुख्य काम होता है वो होता है inflation टैकल करना। तो ये दो काम होते हैं जो इससे बड़े ही आराम से हो जाते हैं, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट्स आप याद रखे रहिएगा। अब जरा ध्यान दो दोस्तों, हमने देखा था कि जो monetary policy इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ठीक है, जो monetary policy इंस्ट्रूमेंट्स थे इसमें डायरेक्ट में सीआरआर एसएलआर, क्यों इसे डायरेक्ट कहा गया? क्योंकि जब भी आरबीआई ने इसे बढ़ाया तो बैंक चाहे ना चाहे उसे करना पड़ा, ये डायरेक्ट होता है। इसके अलावा रीफाइनेंस होता है। रीफाइनेंस का मतलब होता है फाइनेंस के ऊपर आप फाइनेंस कर रहे हो। कोई सेक्टर जैसे पैंडेमिक के टाइम पे बहुत पुअर चल रही थी तो कहा जाता था उन्हें रीफाइनेंस फैसिलिटी दी गई, तो वो डायरेक्ट उन्हें दे दी जाती है कि भाई आप अपना काम करो, बढ़िया चलो, ये रीफाइनेंस होता है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट हो जाएगा। अब जरा ध्यान दो आप लोग, ये तो हो गए हमारे क्वांटिटेटिव के डायरेक्ट। अब आते हैं इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट में भी बड़ी ठोस चीज़ें होती है और बहुत कुछ होती है जानने की, तो एक एक करके चलते हैं और हम देखते हैं इनडायरेक्ट में क्या क्या होता है। ओके, देखो देखो जब भी मैं आपसे बात करती हूँ इन जनरल, एक बात आप लोग याद रखे रहिएगा, जैसे हमारे लिए बैंक है वैसे बैंक के लिए आरबीआई, ठीक है। तो जैसे एक इंडिविजुअल के लिए बैंक होता है, ठीक वैसे बैंक के लिए आरबीआई होता है। इसमें मेरे कहने का क्या मतलब है, दो केसेस पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक केस है जब ये मान लो ये एक लड़की है, ठीक है, ठीक है, ये एक लड़की है सीता। सीता जो है बैंक के पास गई, बैंक बना देती हूँ मैं, ठीक है। तो जो सीता है ये बैंक के पास जाती है, बैंक के जा पास जा कर के और बैंक से लोन ले रही है। क्या कर रही है? लोन ले रही है। तो जब भी बैंक से ये लोन लेगी, ठीक है, bank will charge interest, bank will charge interest. सिर्फ सीता ही नहीं, कोई भी लोन लेगा तो बैंक उस पर कुछ इंटरेस्ट चार्ज करता है, आपको लोन देता है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट केस, और यहाँ ये हमारा होता है सेकेंड केस, ठीक है। तो अभी क्या था, सीता ने लोन लिया तो इनके ऊपर इंटरेस्ट लगा। अब दूसरा एक सिनेरियो है, यही सीता है अपनी। अब सीता जाती है बैंक और इनके पास अपने पैसा डिपॉजिट करता है, करती है सॉरी। तो अब सीता बैंक जा करके अपने पैसे को डिपॉजिट कर रही है। जब ये बैंक में अपने पैसे डिपॉजिट करेगी, इस केस में बैंक विल पे इंटरेस्ट। इस केस में क्या होता है, बैंक विल पे इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये दो केसेस हो गए। पहला, जब सीता ने लोन लिया तो बैंक ने इंटरेस्ट उनके ऊपर लगाया, और जब सीता ने अपने पैसे डिपॉजिट किए तो बैंक ने उन्हें जो है इंटरेस्ट दिया। ये इंडिविजुअल्स की बात हो गई, ठीक है। अब जरा हम लोग एक दूसरा सिनेरियो देखते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, सपोज ये एक बैंक है, ये कोई बैंक है और ये जाता है आरबीआई के पास, ये जाता है आरबीआई के पास और आरबीआई से लोन लेता है। तो ये एक बैंक है, आरबीआई के पास जाके आरबीआई से लोन ले रहा है। इस केस में आरबीआई विल चार्ज इंटरेस्ट। तो अगर जैसे हम लोग लोन ले सकते हैं बैंक से, वैसे बैंक लोन ले सकता है आरबीआई से। तो जब बैंक आरबीआई से लोन लेगा, आरबीआई उनके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करेगा। सेकेंड केस, फिर से ये बैंक है और इस बार जो बैंक है ये फिर से जाता है आरबीआई के पास और ये अपना पैसा डिपॉजिट करता है। तो जब ये अपने पैसे डिपॉजिट करेगा, उस केस में RBI will pay interest, RBI will pay interest. ठीक है, तो हुआ क्या है, हुआ कुछ ऐसी कहानी है कि जैसे कभी भी हम लोग लोन लेते हैं तो हमें इंटरेस्ट देना होता है, डिपॉजिट करते हैं तो मिलता है। सिमिलरली बैंक अगर आरबीआई से लोन लेते हैं तो उन्हें इंटरेस्ट भरना होता है और अगर डिपॉजिट करते हैं तो उन्हें इंटरेस्ट मिलता है। अब एक और बहुत मुख्य चीज़ होती है जब हम लोन लेते हैं, वो होता है कुछ गिरवी रखना। जैसे हमें कुछ गिरवी रखना होता है वैसे बैंक्स को भी कुछ गिरवी रखना होता है। ठीक है, तो चलो अब जरा हम इस सिनेरियो को पढ़ते हैं। पहला सिनेरियो, जब आरबीआई बैंक, सॉरी जब बैंक आरबीआई से लोन ले रहा है, ठीक है, और इसका क्या ताल्लुकात है inflation monetary policy से, ये कैसे एक शस्त्र है ये भी देखते हैं। ठीक है, तो चलो एक बात तो, अरे फिर थैंक यू आ गया। एक बात तो हम सभी को पता है कि जो मार्केट है, ठीक है, मार्केट तक कभी भी आरबीआई, उल्टा एरो कर दूं, आरबीआई कभी भी मार्केट तक डायरेक्ट नहीं पहुंच सकती है। ये रूट ये फॉलो नहीं कर पाएगी। क्यों नहीं फॉलो कर पाएगी? क्योंकि आरबीआई एक डेवलपमेंट बैंक है, वो मुख्य बैंक है, ये सीधा नहीं पहुंच सकती है। आरबीआई को एक दूसरा रास्ता लेना होता है। तो इस केस में आरबीआई क्या करेगा, इस केस में आरबीआई हमेशा बैंक्स तक जाएगा और बैंक्स आती हैं मार्केट तक, मार्केट या कह सकती हूँ इंडिविजुअल। तो ये इंडिविजुअल्स की बात हो रही है, मैंने मार्केट लिख दिया, बेसिकली इंडिविजुअल्स की बात कर रही हूँ। तो कभी भी आरबीआई डायरेक्ट नहीं जाता, आरबीआई हमेशा बैंक्स का सहारा लेता है। तो अगर आरबीआई चाहता है मार्केट से पैसा कम करना, लोगों का खर्च कम कराना, तो आरबीआई बैंक्स का सहारा लेगा। तो जब आरबीआई बैंक का सहारा लेके ये काम कर रहा है इनडायरेक्ट वे में, ये इनडायरेक्ट इनके टूल्स हो जाते हैं। ठीक है, इनडायरेक्ट टूल्स में हम सबसे पहले पढ़ेंगे रेपो रेट। तो एक सिनेरियो फिर से इमेजिन करो, ठीक है, एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं, SBI is taking loan from RBI, ठीक है, तो ये सिनेरियो है, SBI is taking loan from RBI. Okay, अब देखो इसी सेम सिनेरियो में हम क्या करने वाले हैं, तीन अलग अलग केसेस को हम पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पे हम तीन अलग अलग केसेस को पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट एंड फोरमोस्ट केस, जो सबसे पहला केस हम पढ़ेंगे, ये केस है जब SBI बहुत दुखी है और आरबीआई के पास जाता है। ठीक है, तो ये SBI है, बहुत दुखी है और ये पहुंचा आरबीआई के पास।
क्या करने पहुंचा? टेकिंग लोन, ठीक है। आरबीआई से ये लोन मांगने गया। आरबीआई ने बोला कितना चाहिए भैया, जब देखो रोते हुए आ जाते हो। इन्होंने कहा अरे सौ करोड़ दे दो, काम चल जाएगा किसी तरह। तो इन्होंने कहा चलो ठीक है सौ करोड़ लो, जनरेटर में तेल भरवाओगे क्या? इन्होंने कहा नहीं नहीं ठीक है सौ करोड़ दे दो, कुछ काम ही हो जाएगा। इन्होंने कहा ठीक है जाओ समोसे खाओ। तो ये सौ करोड़ इन्हें मिले। अब आरबीआई जाने लगा तो आरबीआई ने पीछे से इनको पकड़ा, कहा ऐसे कैसे जा रहा हो, थोड़ी हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए। सबसे पहले आरबीआई ने कहा रिटर्न कब करोगे? तो SBI ने कहा अरे शॉर्ट टर्म में कर देंगे। उन्होंने कहा अरे शॉर्ट टर्म क्या होता है? तो SBI ने क्या कहा, अरे शॉर्ट टर्म का मतलब शॉर्ट टर्म किसी तरह नब्बे दिन के अंदर कर देंगे, चौदह अट्ठाईस दिन में कोशिश करेंगे, नब्बे दिन के अंदर कैसे भी कर देंगे। अच्छा ठीक है चलो। तो यानी कि ये पहली बात हो गई कि ये जो लोन लिया गया है ये शॉर्ट टर्म है। क्या है ये लोन? शॉर्ट टर्म है, ठीक है। अगली बात इन्होंने पूछा अच्छा ठीक है इधर आओ, जब आओगे वापस कितने पैसे दोगे? इन्होंने क्या कहा, क्या देंगे, सौ करोड़ लिए सौ करोड़ देंगे। तो आरबीआई ने इन्हें घूसा लगाया, कहा कि हम बेवकूफ़ हैं, सौ करोड़ दे के सौ करोड़ लेंगे, हमें सौ करोड़ से ज़्यादा चाहिए। अब SBI बेचारा सोच में, अरे इन्हें सौ करोड़ से ज़्यादा चाहिए भैया, हम तो इनसे सौ करोड़ ले रहे हैं और ये इनका तो मुंह खुले पड़ा है, कितना चाहिए? उन्होंने बोला ठीक है अब ये बताओ तुम्हें चाहिए कितना। तो इस केस में ये क्या बोलते हैं, आरबीआई ने क्या बोला, हमें चाहिए कम से कम एक सौ पाँच करोड़ नब्बे लाख। कितना कहा इन्होंने, हम तुम्हें सौ करोड़ भले दे रहे हैं, हमें कम से कम चाहिए कितना होगा, हमें कम से कम चाहिए होगा एक सौ पाँच करोड़ और नब्बे लाख। इन्होंने कहा इनकी देखो नब्बे दिन के भीतर ये पाँच करोड़ एक्स्ट्रा चाहते हैं, तो बोला इन्होंने चाहिए तो चाहिए नहीं तो जाओ। इन्होंने कहा अच्छा ठीक है भैया हमें दे दो। तो इस केस में क्या हुआ, जब SBI आरबीआई से शॉर्ट टर्म लेने आया लोन, तो इन्हें आरबीआई ने पैसे दे दिए, लेकिन एक शर्त रखी कि जब तुम हमें वापस करोगे तो 5.90 करोड़ एक्स्ट्रा दोगे, क्योंकि 5.90% इन्होंने क्या लगाया, इंटरेस्ट लगाया, और इसी इंटरेस्ट को हम सीधी भाषा में कहते हैं रेपो रेट। रेपो रेट एक ऐसा इंटरेस्ट रेट होता है जो सभी बैंक्स के ऊपर या सभी एलिजिबल कस्टमर्स के ऊपर आरबीआई लगाता है जब वो लोग शॉर्ट टर्म लोन लेने आते हैं। तो जब भी वो रेपो रेट में लेंगे लोन, कुछ बातों का ध्यान दिया जाता है। सबसे पहले जो मिनिमम अमाउंट होती है वो आपकी फाइव करोड़ होती है, और जो मैक्सिमम होती है, मैक्सिमम आप लोगों की अमाउंट हो सकती है point five percent of NDTL. Next होता है कि जब भी आप लोगों का रेपो रेट दिया जा रहा है तो कुछ ना कुछ गिरवी रखा जाता है, कुछ ना कुछ कोलैटरल की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्योरिटीज़ वगैरह कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन वो सिक्योरिटी एसएलआर में रखी हुई सिक्योरिटी नहीं हो सकती। तो एक तो ये कहानी हो गई। अब हम लोग अपनी अगली कहानी पे चलते हैं, फिर से वही कहानी चल रही है, ये थोड़ा सा सिनेरियो डिफरेंट होगा। अब देखो।
यस, तो ये है SBI. वापस से ये रोते रोते चला गया आरबीआई के पास। कहाँ चला गया? आरबीआई के पास। आरबीआई ने बोला अब क्यों रो रहा भाई? इन्होंने बोला भाई फिर से पैसों की ज़रूरत है। पूछा गया कितना भाई, कितना पैसे चाहिए? तो इन्होंने कहा सौ करोड़ दे दो हो सके तो। इन्होंने क्या कहा, ठीक है चलो सौ करोड़ दिया, कब वापस करोगे? इन्होंने कहा देखो माँ कसम इस बार चौबीस घंटे में कैसे भी वापस ला कर दे दूंगा। आरबीआई इंप्रेस होके कहा ठीक है भाई चौबीस घंटे के लिए चाहिए ले जाओ। अब देखो दोस्तों एक बात, चौबीस घंटे का मतलब ये नहीं कि आज रात से बारह के कल रात से बारह। चौबीस घंटे का मतलब होता है कि आठ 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 यानी तीन दिन, तीन दिन भी नहीं कहना है, ऐसे अप्रोप्रिएट बेसिक आप कह सकते हो वर्किंग आवर्स में होता है, ठीक है। खैर तो यहाँ पे SBI ने आरबीआई से चौबीस घंटे के लिए पैसे ले लिए और लेकर के क्या हुआ, ये गया। चौबीस घंटे वापस, जब चौबीस घंटे बाद जब भी ये वापस आएगा तो पूछा जाएगा कितने पैसे वापस किए, कितने करने वाले हो। तो अगर ये सौ करोड़ देता है आरबीआई इन्हें क्या करेगा, मुक्के देगा। इसलिए SBI ने कहा चलो भाई ठीक है मैं तुम्हें एक सौ छह करोड़ पंद्रह लाख रुपए दे दूंगा, क्योंकि ये जो सिक्स पॉइंट वन फाइव है ना, सिक्स पॉइंट वन फाइव इंटरेस्ट रेट है, और इसी इंटरेस्ट रेट पे आरबीआई ने SBI को चौबीस घंटों के लिए पैसे दिए हैं। इसका नाम होता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, यानी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। इसकी खास बात ये है, कभी भी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के अंदर आरबीआई सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स को ही पैसे देता है, और पैसे देता है उन्हें कम से कम वन करोड़, ज़्यादा से ज़्यादा टू परसेंट ऑफ एनडीटीएल। बीच में इसे थ्री परसेंट किया गया था बिकॉज ऑफ पैंडेमिक, लेकिन वापस से ये टू परसेंट हो गया है, ठीक है। और एक और भी बात मैं आप लोगों को सजेस्ट करूं कि सजेस्ट नहीं बताती हूं, एमएसएफ का इंट्रोडक्शन दो हज़ार नौ में किया गया था, तो याद रखे रहिएगा। ये हो गया हमारे दो लोन के रेट्स हमने देख लिए। एक हमने देख लिया कौन सा, एक हमने देख लिया जब SBI ने आरबीआई से चौबीस घंटे के लिए लोन लिए तो एमएसएफ रहा, और दूसरा हमने देख लिया जब SBI ने आरबीआई से शॉर्ट टर्म लोन लिया वो रेपो रेट रहा, ठीक है। तो ये दो टाइप ऑफ इंटरेस्ट रेट तो हमने देख लिए। तीसरा है बैंक रेट, जिसके बारे में हम कल बात करेंगे। अगर आपको मेरी ये लेक्चर पसंद आई हो, आपने एंजॉय किया हो, then please let me know. फिर मिलेंगे, तब तक घर पे रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। ग्रेट डे अहेड। जय हिंद, जय Bharat, God bless you, love you, bye bye.